नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक जाजड़िया, आप देख रहे हैं INDIAN HORTICULTURE। आज हम बात करेंगे प्याज के अंदर लगने वाले थ्रिप्स के बारे में भी, हम इसका जो नियंत्रण है वो किस प्रकार कर सकते हैं। तो चलो शुरू करें।
हाँ तो दोस्तों, आज हम बात करें प्याज के अंदर जो थ्रिप्स जो कीट लगता है उसके बारे में भी, जो इसके प्याज के अंदर किस प्रकार के है वो सिम्टम दिखाई देते हैं, यानी उसके लक्षण किस प्रकार दिखाई देते हैं पौधे के अंदर। तो इसके अंदर दोस्तों क्या होता है, जो थ्रिप्स है एक रस चूसक कीट है जो कि प्याज के ऊपर से रस चूसना शुरू करता है, जिससे क्या है ऊपर का जो हिस्सा है वो सूख कर धीरे धीरे मुड़ने लगता है और इस प्रकार जो पूरा पौधे पौधा है वो सूख, अगर ज़्यादा इनकी संख्या हो जाती है तो पूरा पौधा वो सूख जाता है और इसके कारण क्या है कई फंगस रोग भी लगते हैं। और दूसरी बात दोस्तों, जो इसके लगने का समय है वो मैं बताता हूँ आपको। अभी का जो टाइम है इसके अंदर वो शुरुआती अवस्था है इसके अंदर, क्योंकि थोड़ा थोड़ा अपने क्या अभी तो तापमान है वो बढ़ने लगा है। जितना तापमान बढ़ेगा थ्रिप्स की संख्या उतनी ही प्याज के अंदर बढ़ेगी। और जो थ्रिप्स होता है दोस्तों, आप अभी तो क्या है इसके अंदर शुरुआती अवस्था है, जो मेरे प्याज है इसके अंदर तो ये इतना दिखाई नहीं दे रहा। जिस प्रकार इसकी संख्या बढ़ेगी आपको ये क्या है, जो इसकी दो पत्तियाँ हैं इसके बीच के अंदर, ये आपको थोड़ा आपको इसको उखाड़ कर देखेंगे इसको थोड़ी पत्तियों को चौड़ा कर कर तो आपके अंदर थ्रिप्स है वो इस प्रकार दिखाई देगी। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों भी जो थ्रिप्स है इनका हम ट्रीटमेंट किस प्रकार कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों हमारे पास चार पांच दवाइयाँ हैं जो कि मार्केट में आसानी से उपलब्ध हो जाती है। आप उनका जो छिड़काव कर कर थ्रिप्स से वो आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। इनमें से दोस्तों जैसे कि मैं आपको कीटनाशक बताता हूँ थ्रिप्स के लिए, इमिडाक्लोप्रिड है एक, और आप एसीफेट भी यूज़ कर सकते हो, थायोमेथोक्सम भी यूज़ कर सकते हो। और इसके अलावा दोस्तों जो कि इसके लिए बेस्ट है मैं आपको बता दूं, प्रोफेनोफोस प्लस साइपरमेथ्रिन। इनको आप जो प्रोफेनोफोस और साइपरमेथ्रिन है इनको आप क्या करोगे, तीस एम एल दोनों को मिलाकर सोलह लीटर की जो टंकी होती है आप उसके अंदर डालकर इसे छिड़काव करें। और जो छिड़काव है दोस्तों, अगर थ्रिप्स की संख्या बढ़ रही है तो मैं तो बोलता हूँ आप पंद्रह से बीस दिन के अंदर एक बार ज़रूर करें, क्योंकि जो प्याज के अंदर है वो थ्रिप्स की समस्या है वो एक मुख्य समस्या है, क्योंकि इसके कारण आपका जो पूरा पौधा है वो ख़राब हो सकता है और इस प्रकार आपको जो उपज आपकी बहुत कम होगी और आपकी Pyaj ki kheti ख़राब हो सकती है। इसलिए थ्रिप्स का पूरा ध्यान रखें, क्योंकि इसके कारण क्या होता है, ये थ्रिप्स है वो रस चूस लेती है इसका पूरा, और जिससे क्लोरोफिल है और जो इसकी मतलब सिराएँ हैं जो इसको रस देती है ऊपर तक, वो सब खत्म हो जाती है। इसके कारण पूरा पौधा पौधा है वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप जो अपनी प्याज के अंदर थ्रिप्स है आप उसका वो कंट्रोल कर सकते हैं। और कोई आपको अगर इसके बारे में कोई जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और मेरी वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। इसी प्रकार की वीडियो आगे देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।